पहला धमाखा दूसरा धमाखा तीसरा धमाखा एक ही सर्जिकल स्ट्राइक में हेजबुल्ला ने फोर डाली इसरेल की तीन आंख पहली आंख दूसरी आंख हेजबुल्ला ने मिसाइल अटेक करके इसरेल की तीन आंखों को फोर दिया यह मेरान एयर सर्विलेंस मेस है और यहाँ इसरेल के रेडार और कम्मुनिकेशन सिस्टम थी जिससे वो लेबनान में हेजबुल्ला पर नजर गड़ाए रहता था अब सैटेलाइट तस्वीर की मदद से इस लोकेशन को समझे लेबनान बॉर्डर पर यह हैं इसरेल की तीन आंख यानि तीन ग्लोब रेडार और साथ में हैं इसरेल के कम्मुनिकेशन टावर यह मेरान एयर सर्विलेंस बेस है जिसे तयार करने में इसरेल ने अर्बों रुपए खर्च किये थे यही वज़े है कि लेबनान के हिजबुला ने इसे अपना सौफ टार्गिट बनाया बेरूत में हमास के डिप्टी चीफ साले अल-अरूरी की मौत के बाद यह हिजबुला का इसरेल पर सबसे बड़ा हमला है यह इसरेल के बहुत ही सीक्रेट बेस पर बहुत बड़ा हमला है एक तरह से हिजबुला ने इसरेल के सीक्रेट बेस को मिट्टी में मिला दिया है अब तक डरा हुआ लग रहा था हसन नस्रला लेकिन अब लग रहा है कि शुरू हो चुका है अरूरी का बदला इस्राइल पर तूट रहा है हिस्बॉल्ला, हसन नस्राला को पहले बैकफूट पर देखा गया अरूरी कि मौत किबाद हसन नस्राला की जोबन में वो तीकाफन नहीं था जिसकी इस्राइल को अमीड थी अब हजबॉल्ला अपना सबसे काथरना काटक करके अजरेल को सुचने पर मघूर कादिया है कि वो हजबॉल्ला से कैसे नप्तेगा अद्बॉल्ला अध्डबल्या में चाबलीम, हकाएट הם פועלים ללא מסגרת ולא מפקדים नתקלנו וגם נתקל बיירי רקטי ספורדי मा המרחב הזה तקפנו तो ונמשיך לתקוף ונמשיך להעמיק את ההישג באזורים האלה זה דורש זמן אין קיצורי דרך בלחימה בטרור इस वक्त लेपनान और इसरेल के मौत वाले बॉर्डर पर हजबॉल्ला का पूरा कंट्रोल है हजबॉल्ला अब ऐसी ऐसी मिसाइल फार कर रहा है जिसके आगे इसरेल की टैंक अपनी डोप रगड़ते हुए नजर आ रही है हजबॉल्ला ने निकाली हैं तीन बहुत ही खतरनाक एंटी टैंक मिसाइल इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तेयार कर चुका है और असी बहुत सी मिसाइल अब हजबॉल्ला के पास है दूसरी है BGM-71 TOW, टो, NG Tank Guided Missile, रेंज है 3,5 km, ये अमेरिका में बनी मिसाइल है, लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है, तीसरी है 85 Concourse, रेंज 4 km, ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की ज जाती है, इन्ही मिसाइलों से हिजबुल्ला के मेरान एर सर्विलेंस बेस पर हमला किया है। Α ये तीनों मिसाइल बहुत ही घातक है और जिस तरह से इन्होंने इस्रेल के अड़े उड़ाए है उससे ये बात साबित हो जाती है हेजबॉल्ला का दावा है कि उसका हर हमला इस्रेल को मोटोड जवाब में बताया जा रहा है कि हेजबुल्ला ने इस अड़े को उड़ाने के लिए 60 से ज्यादा मिसाइल फायर की हैं और सभी अपने टार्केट पर लगी ये मेरान एयर सर्विलन्स बेस के अंदर की तज़्वीरे हैं जिन्हें बहुत ही सीक्रेट माना जाता है ये बेस 1960 में बनाया गया था ताकि लेबनान बॉर्डर पर नजर रखी जा सके इसका कंट्रोल इसरेल की एरफोर्स के पास है इस बेस से हवाई टार्गेट को भी ट्रैक किया जाता रहा है और रॉकेट और तोप के गोलों को भी ट्रैक किया जाता है ताकि लेबनान बॉर्डर से लगे उत्तरी इस्रैल के इलाखों को सुरक्षित रखा जा सके दक्षन लेबनान और उत्री इस्रेल के बीट जो बॉर्डर है वहां तनाव बहुत जादा है कब कहां बम फटेगा कहां धमाका होगा ये या तो हिस्बॉल्ला जानता है या फिर इस्रेल की सेना वैसे यहां के लोगों को भी बता है कि बहुत जल्दी युद का एपी सेंटर घाजा से निकल कर लेबनान तक पहुँच सकता है यहां तैनाथ सन्युक्त राश्ट की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर हैं लगातार पेट्रोलिंग हो रही है हमास के डिप्टी चीफ साले अलरूरी की मौत के बाद हिजबॉल्ला के सामने बस दो ही विकल्प है या तो उसे मरना होगा या उसे मारना होगा यही वज़य है कि हिजबॉल्ला ने इस्रेल के अट्टों को टार्गेट तरना तेज कर दिया है इस वक्त पश्य मेशय में युद्ध की जो आग लगी होई है घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इस्रेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इस्रेल और लबनान बॉर्डर का भी है यहां भढ़के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भढ़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इस्रेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू दूसरे हैं इरान के राश्रपती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्रपती जो बाइडन और चौते हैं यूरप से लेकर अमेरिका तक सबको हिला देने वाले रूस के राश्रपती व्लाति मिर्फुत है इस सुवक्त सबसे ज़ादा एक्टिव इरान है खास कर किर्मान में आतंकी धमानकों के बार एरान ने हेजबॉल्ला और यमन के हुथी वे द्रोहियों को चौकनना रहने के लिए कहा है एरान ने इन दोनों मिलीशिया तक पहले ही अतने हत्यार पहुंचा दिये हैं कि अगर इस्रेयल में गाजा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉल्ला और हुथी दोनो इस्रेयल पर बंबण कर पड़ सकतें ये बार नेतन यहु भी जानतें जब से साले अल-अरूरी को एजरेल ने ड्रॉन स्ट्राइक मेमारा है तना बहुत जादा फाल गया है ये ड्रॉन स्ट्राइक बेरूत के दहिया इलाके में होई जिसे हिजबुला का बढ़ बाना जाता है दहिया में जब साले अल-अरूरी को जब हमास के ओफिस के करीब देखा गया तब इसरेल का ड्रॉन मौत बनकर तूट पड़ा इस हमले में साले अल-अरूरी के अलावा पांच और लोग मारे गए जो हमास के ही अधिकारी थे सवाल है कि क्या अरूरी की मौत का बदला अब सीधा युद्ध होगा जिसमें बड़ी लड़ाई इसरेल और हिजबॉल्ला के बीच होगी ऐसा युद्ध जिसमें इसरेल की तरफ होगा अमेरिका जब की हिजबॉल्ला की मदद करेगा ऐरान हलाकि मैनमन नेतनियाहो इससे पहले ही बेरूत को घाजा बनाने की धमकी दे चुके हैं देखा जाए तो हिजबॉल्ला वो संगठन है जिसे इरान से पूरी मदद मिलती है और इरान हिजबॉल्ला को इसरेल के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तिमाल भी करता आया है लेकिन इस्रेल ने अगर हिजबुल्ला का हाल हमास जैसा करने का फैसला किया तो लेबनान में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है 2006 में हिजबुल्ला और इस्रेल के बीट 34 दिन तक युद्ध चला था तब इस्रेल के 121 सानिकों को मिलाकर 160 लोग मारे गए थे जबकि हिजबुल्ला के 200 लड़ाकों समेथ लेबनान के 1200 लोगों की मौत होई थी हम अपनी वीडियो लाइबरेरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तजवीरें निकाल कर लाए हैं तकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके लिबनान का वही हाल कर सकता है जो इस बार गाजा का कर रहा है इसलिए हिजबुल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा क्योंकि इसरेल अब बेरूत को दूसरा गाजा बना देगा ये वो साफ साफ कह रहा है इसरेल जानता है कि अरूरी की मौट ने उसका एक दुश्मन खत्म किया है लेकिन कई और दुश्मन उसके खिलाब तयार हो चुके हैं हमास के चीफ इसमाईल हानिया ने भी कह दिया है कि इसरेल को अरूरी के मौडर की कीमत चुकानी होगी अरूरी की मौट से इसरेल के तीन बड़े दुश्मनों को बहुत जोरदार जटका लगा है पहला जटका हमास को लगा है क्योंकि सालेह अल-अरूरी इसमाइल हानिया के बाद हमास में दूसरा सबसे बड़ा नाम था दूसरा जटका इरान को लगा है क्योंकि सालेइ अल-अरूरी ने ही सीरिया में युद्ध को लेकर हेजबुल्ला और इरान के साथ हाएम मतभेत को दूर किया था तीसरा बहुत बड़ा जटका हिजबुल्ला को लगा है क्योंकि इस्रेल ने बता दिया है कि अब वो लिबनान की राजधानी वेरूत और हसन नस्रुल्ला के गड़ को टारगेट करने से पीछे नहीं हटेगा इस सुक्त घाजा के बाद वेस्ट बैंक में भी युदके हालात बनते नजर आ रहे हैं सालेreek अलजूरी की मौत के बाद वेस्ट बैंक में प्रदर्शन शुरू हो गै है सड़कों पर हजारों लोग इस्रेल के खिलाप उतर आए हालात ऐसे हैं कि इस्रेयल को अब अपनी ड्रोन फोर्स को वेस्ट बैंक के उपर एक्टिव करना पड़ा है देखा जाए तो वेस्ट बैंक इस्रेयल के खिलाब पांचवा मोर्चा है इससे पहले घाजा के लड़ाई है हिस्बुल्ला से लड़ाई है भूथी से युद्ध का खत्रा बढ़ता जा रहा है इराक में इरान समर्थित हश्द अल शाबी ने अमेरिका के ठेकानों पर हमले बढ़ा दिये है अरूरी की मौत के बाद ये मोर्चे और मजबूत होंगे इसमें कोई शक्त में ये युद्ध फैला तो समझ लीजे कि बहुत से देश इसकी चपेट में आ जाएंगे